हेलो दियर स्टुडेंट्स आज हम वरक्षीट नंबर सेवन सॉल्फ करेंगे दिखे जो कि रैखिक समीकरनों लिनियर इक्वेशन्स पर बेस्ट है रैखिक मतलब पिटा ऐसा समीकरन जिसमें चर की घात एक हो एक चर वाला रैखिक समीकरन जिसका स्टेंडर्ट फॉर्म होती है एक्स प्लस बी एक्वल टू जीरो क्योंकि ये समीकरन है तो इसमें लेफ्ट एंड साइड और राइट एंड साइड दोनों होती है है हमारे पस, so standard form is ax plus b equal to 0, यहां देखिए चर क्या है x, और x की खात कितनी है, एक है, तो यह एक चरवाला रैकिक समीकरन है, जहां पर a और b वास्तविक संक्याएं होती है, a cannot be equal to 0, क्योंकि अगर a 0 हो गया तो यह पूरी term हट जाएगी, सिर्फ हमारे पस एक constant term बचेगी, जब की रैकिक समीकरन नहीं बन पाएगा, तो समीकरन में हमारे पस हमेशा दो sites होती है, एक example देखते हैं, यदि आपको lockdown में आपकी द्वारा लगाएगा पौदो की संक्या के दुगने में तीन जोडने पर नौ प्राप्त होता है, तो बताईए आपने कुल कितने पौदे लगाएगे, तो बिटा हम कैसे start करेंगे, पौदो की संक्या के दुगने में, हमें क्या नहीं पता है, पौदो की संक्या, तो हमने क्या माली? माना पौदो की संख्या बराबर X तो अब उसने क्या कहए? बहुत ही हमने पेशंस से कुश्चन को पढ़ना है पौदो की संख्या के दूगने में यानि कि अगर आपने X पौदी लगाएं तो X का दूगना 2X कर दिया उसके बाद उसमें 3 जोड़ा प्लस 3 कर दिया आपने तो हमें क्या मिलता है? 9 मिलता है So it becomes equal to 9 That is 2x plus 3 equal to 9 Step by step हम आखे बढ़ेंगे अब equation solve करनी हम सीख चुके हैं सबसे पहले जो भी x का term है उसको आप यहीं छोड़ेंगे और जो भी plus minus की term है वो आप दूसी तरफ ले जाएंगे प्लस इधर जाके minus में हो जाएगा 9 minus 3 So 2x is equal to 6 अब हमने x को यहीं छोड़ना है देखना है इसके साथ क्या multiply और divide हो रहा है अब आप देख रहें 2 multiply हो रहा है तो 2 अब division में चला जाएगा होथ है 6 by 2 that means कि हमने 3 पौधे लगाए थे next दिखे अब हमें यह चेक करना है क्या यह एक चर वाला रहके एक समी करन है चर भी कितना है सिर्फ एक होना चाहिए और घात भी एक ही होनी चाहिए तो इस तरीके से हमें question दे रखा है तो बिटा इसे हम पहले standard form में लाने की कोशिश करेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना है cross multiply करेंगे x-3 को 4 के साथ और इस x plus 5 को 3 के साथ तो x-3 4 भार लिख दिया और 3 के साथ क्या चला जाएगा x plus 5 अब आप bracket off करेंगे 4x minus 12 equal to 3x plus 15 x की terms collect करेंगे यह 3x को हम इधर ले जाएगे कुछ नहीं है तो plus का sign है 4x minus 3x और यह जो 12 है यह 15 के साथ जाके उधर minus के बदले plus हो जाएगा अब 4x minus 3x is one only और यह क्या उतना बन गया 27 तो अब देखे बीटा यह एक है रहकिक समीकरण इसको हम इस तरीके से भी standard form में लिख सकते है x minus 27 equal to 0 तो हम क्या कहेंगे चर्बी एक है घाद भी एक है इसलिए यह एक रहकिक समीकरण है नेक्स देखे आपके चकोर मास्क का परिमाप परिमीटर 53 सेंटीमीटर है अब चकोर देखे यह आयत की तरह एक शेप है मास्क और इसका परिमाप यानि की परिमीटर सारी भुजाओं का योग सबी साइट का टोटल कितना है 53 सेंटीमीटर अब हमें इसकी चोड़ाई दे रखिए और लंबाई बतानी है तो आपको पता है आयत का क्या परिमाप होता है आयत का परिमाप परिमीटर ओफ ए रेक्टेंगल इस इक्वल टू टू टाइम्स L प्लस B L इसकी लेंग थे और इसकी B डेक्ट थे अब B कितना दियावा था यहां लिख लेते हैं पहले परिमाप कितना दियावा है 53 सेंटीमीटर और B कितना है मारे पास 9.5 cm तो इससे सॉल्ट करना हम गयाता है 9 को 2 से मल्टिप्लाई करेंगे 18 प्लस 1 19 बाइ 2 cm आपको यहां यह ध्यान देना है कि यह दोनों यूनिट्स सेम होनी चाहिए अब L हमें फाइंड आप करना है बिटा अब हम वापस अपने फाउमले पर आ जाएंगे जो जो चीज़े हमें गिवान है उसमें वैल्यूस रख देंगे अब हम क्या करेंगे यह जो सबसे पहले टू पूरी ब्रैकिट के साथ मल्टिप्लाइं हो रहा है ना इस टू को हम डिवीजन में ले जाएंगे 53 बाइटू इस एक्वल टू एल प्लस 19 बाइटू नेक्स्ट स्टेप में आप 19 बाइटू को हटा देंगे महाँ पे खाली एल रह जाएगा इक्वल टू एल और जब आप इसे सॉल्फ करेंगे हमाँ पास आएगा 34 बाइटू विच इस एक्वल टू 17 cm यानिकि इस मास्ट की लेंग 17 cm नेक्स्ट देखिए आप आपको कुट करने एकोशन जैसे अभी हमने पीछे चेक किया था कि बताइए यह एक चरवाला राकिक समिकरन है या नहीं है तो सेम जैसे अभी हमने किया है सेम उसी तरीके से आप इनको क्रॉस मल्टिप्लाई करेंगे और स्टेंडर्ट फॉर्मि है न ओर फॉर के साथ किसको करेंगे बाई फ्लस एट को ना ब्रैकेट ओपन करेंगे फॉर फ्लस फटेंडर्ट अंदर वाली सभी टम से बार को मल्लिप्लाई करने है फॉर फॉर या फ्लस थृस scripture देखिए 4y से 4y कैंसिल हो रहा है यहां पर तो यह क्या बन गया मैं पस माइनस 10 माइनस 32 इक्वल टू 0 तो यह तो होई नहीं सकता नौट पॉसिबल है ना तो यह एक रहकिक समीकरण नहीं है क्योंकि वाई तो चर्बी यहां पर खतम हो रहा है और जो स्टेटमेंट बची है वो भी पॉसिबल नहीं है देखिए नेक्स्ट है हमें कथन बनानी है स्टेटमेंट बनानी है देखिए फर्स्ट है एक्स माइनस 5 इक्वल टू 0 तो हम इसको कैसे लिख सकते है एक्स मेंसे 5 घटाने पर 0 मिलता है यह स्टेटमेंट हमें ऐसे राइटिंग में बनानी है तो एक्स मेंसे 5 घटाने पर 0 मिलता है जैसे यह देखिए सबसे पहले एम आपके पास कोई variable है उसका क्या करना है दुगना करना है फिर उसमे तीन जमा करना है तो इसको लिखेंगे कैसे एम के दुगने में 3 जोडने पर 56 मिलता है एम के दुगने में 3 जोड़ा आपने तो आपका आंसर कितना है या चप्पन वह हमें यहां लिख देना है प्राप्त संक्या को छे से भाग करने पर एक बटा दो मिलता है तो यह जो कोशन रह गए बिटा यह आप अपने आप करेंगे तो बहुती इजी कॉंसेप्ट है आई होब कि आप क्लियरली समझ गए होंगे कीप अन लार्निंग स्टे ब्लेस्ट